Hello friends, welcome to Computer Learning channel on YouTube. आज की वीडियो में हम सीखेंगे Tally Prime में आप स्टॉक आइटम के लिए MRP किस तरह से सेट कर सकते हैं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो सबसे पहले आपको क्या करना है dear friend, Tally Prime accounting software आपको ओपन करना है। ओपन करने के बाद आप जिस कंपनी में भी स्टॉक आइटम के लिए MRP सेट करना चाहते हैं वो कंपनी आप पहले से सिलेक्ट करके रखेंगे और सिलेक्ट करने के बाद आपको गेटवे ऑफ Tally की स्क्रीन में रहना है। उसके बाद आपको क्या करना है, मास्टर में क्रिएट ऑप्शन पर इंटरप्रेस करना है और उसके बाद आपको इन्वेंट्री मास्टर सेक्शन के अंदर जो है स्टॉक आइटम आपको ऑप्शन दिखाई देता है, उसको सिलेक्ट करते हुए आप इंटरप्रेस करेंगे, जिससे कि आप स्टॉक आइटम क्रिएशन की स्क्रीन में आ जाएंगे। उसके बाद आपको क्या करना है डियर फ्रेंड, सबसे पहले आपको जो है MRP का ऑप्शन एक्टिवेट करना होगा। इसके लिए आपको अपने कीबोर्ड से F12 प्रेस करना है, जो कि कॉन्फ़िगरेशन की शॉर्टकट की होती है। इसमें सबसे पहले आपको शो मोर कॉन्फ़िगरेशन ऑप्शन को येस करना है, जिससे क्या होगा कि सारे ऑप्शन आपको दिखाई देंगे। उसके बाद डाउन एरो की का यूज़ करते हुए आप जो है प्रोवाइड MRP डिटेल ऑप्शन पर आएंगे और इस ऑप्शन को आप येस कर देंगे। येस करने के बाद इंटर देते हुए आप जो है फिर से आप जो है स्टॉक आइटम क्रिएशन की स्क्रीन में आ जाएंगे। उसके बाद जो भी आप स्टॉक आइटम क्रिएट करना चाहते हैं यहाँ पे कर सकते हैं। तो आपको एग्जाम्पल समझाने के लिए मैं यहाँ पर एक स्टॉक आइटम क्रिएट कर रहा हूँ और उस पर मैं जो है MRP डिटेल सेट करके आपको बता रहा हूँ। ठीक है, तो कैसे करते हैं, सबसे पहले आप जो है product का नाम यहाँ पर टाइप कर देंगे। आप अपने हिसाब से जो भी product तैयार करना चाहें कर सकते हैं। ये केवल एग्जांपल समझाने के लिए मैं यहाँ पर जो है एक product तैयार कर रहा हूँ। आईफोन 15 हम ले रहे हैं। उसके बाद अंडर यहाँ पर प्राइमरी रखेंगे और यूनिट में यहाँ पर मैं पीस सिलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद आपको क्या करना है डियर फ्रेंड, अपने कीबोर्ड से कंट्रोल के साथ आई प्रेस करना है, जो कि मोर डिटेल की शॉर्टकट की होती है। उसके बाद आपको क्या करना है dear friend, inventory detail option आपको जो दिखाई दे रहा है, इसमें आपको देखेंगे MRP डिटेल ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इस पर आप जो है इंटर प्रेस करेंगे और यहाँ पर ऑप्शन दिखाई दे रहा है allow MRP modification in voucher, यानी जब आप वाउचर एंट्री करेंगे तो वहाँ पर अगर आप जो है MRP को मॉडिफाई करना चाहें तो इस ऑप्शन को येस करके कर सकते हो, और अगर आप नो रखेंगे तो जो है MRP जो रेट होगा वो मॉडिफाई नहीं होगा। ठीक है, तो हम यहाँ पर येस ही कर देते हैं। उसके बाद MRP रेट, यहाँ पर आपको क्या करना है, जो भी आप स्टॉक आइटम तैयार कर रहे हैं उसका MRP यहाँ पर आपको जो है डालना होगा। तो हम आईफोन 15 एक एग्जांपल के लिए बना रहे हैं तो उसका जो है MRP जो बॉक्स पे लिखा होता है वही आपको डालना होता है। तो यहाँ पर मैं उसका MRP डाल देता हूँ। ठीक है, तो मैंने यहाँ पे जो है product का MRP डाल दिया है। उसके बाद इंटर प्रेस करते हुए फिर से हम इस जो है स्टॉक आइटम क्रिएशन की स्क्रीन में आ जाएंगे। उसके बाद आपको जो है टैक्स से रिलेटेड डिटेल ऑप्शन को सेट कर देना है। तो जीएसटी एप्लीकेबल में हम एप्लीकेबल रखेंगे। उसके बाद जो है H S N S S C detail के अंदर यहाँ पर स्पेसिफाइड डिटेल हर हम सिलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पर जो product का एच जो है एच एस एन कोड हम यहाँ पर डाल देंगे। उसके बाद जीएसटी रेट के अंदर हम स्पेसिफाइड डिटेल हर सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जो है टैक्सेबल टाइप में हम टैक्सेबल सिलेक्ट करेंगे और यहाँ पर जो product पर जो टैक्स लगता है उसकी रेट हम यहाँ पर सेट कर देंगे।
और उसके बाद टाइप ऑफ सप्लाई में हम गुड सिलेक्ट कर लेंगे और इंटर देते हुए हम क्या करेंगे, डियर फ्रेंड इसको एक्सेप्ट कर देंगे। तो ये हमने एक नए product के ऊपर जो है MRP हमने सेट किया है। चाहें तो अगर पहले से भी आपने कोई stock item बना रखा है तो उस पर भी सेट कर सकते हैं। उसके लिए आपको सब क्या करना होगा, एस्केप का यूज़ करते हुए सबसे पहले बाहर आना है। बाहर आने के बाद आपको अल्टर ऑप्शन सेलेक्ट करना है और उसके बाद आपको stock item सेलेक्ट करना है। उसके बाद जिस product पर भी आप जो सेट करना चाहते हैं, एग्जांपल समझाने के लिए आईफोन पे अभी हमने सेट किया है, हम दूसरा product जो हमने हमारे पास पहले से बना हुआ है उसको सिलेक्ट कर लेते हैं। जैसे सैमसंग गैलेक्सी मेरे पास है तो मैं इसे सिलेक्ट कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर भी हमें कंट्रोल आई प्रेस करना है और यहाँ पर MRP detail option को सिलेक्ट करना है और इंटर प्रेस करना है। यहाँ पर भी हम इसे येस कर देते हैं और यहाँ पर भी हम product का MRP डाल देंगे। ठीक है, तो product का MRP हम डाल देते हैं यहाँ पर। तो इस तरह से अगर पहले से भी कोई stock item आपके पास बना हुआ है तो उस पर भी आप MRP set कर सकते हैं। ठीक है, तो इंटर देते हैं हम एक्सेप्ट कर लेंगे। इसके बाद आपको क्या करना है, वाउचर को सिलेक्ट करना है और सेल्स वाउचर आप सिलेक्ट कर लेंगे सेल्स इनवॉइस तैयार करने के लिए। और सबसे पहले आपको जो है पार्टी अकाउंट नेम सेलेक्ट करना है। अगर आप कैश में सेल कर रहे हैं तो आपको यहाँ पर कैश ही सिलेक्ट कर लेना है और अगर आप जो है क्रेडिट सेल कर रहे हैं तो पार्टी का नाम आप सिलेक्ट कर सकते हैं। तो अब एग्जांपल समझाने के लिए मैं यहाँ पर कैश ही सिलेक्ट कर रहा हूँ और उसके बाद आप जो है इंटर प्रेस करते जाएंगे और सेल्स लेजर में आ जाएंगे। यहाँ पर आपको सेल्स का लेजर सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद आपसे पूछेगा नेम ऑफ आइटम, तो यहाँ पर आपको क्या करना है डिफरेंट जो भी आपने स्टॉक आइटम तैयार किया है जिस पर आपने MRP डिटेल सेट करी वो product आप सिलेक्ट कर लेंगे। तो यहाँ पर अभी आपके सामने मैंने एक आईफोन 15 product आपके सामने तैयार किया है, मैं उसे सिलेक्ट कर रहा हूँ। यहाँ पर आप देखेंगे यहाँ पर product की MRP शो हो रही है। तो ये हम यहाँ पर चाहें तो मॉडिफाई भी कर सकते हैं, पर डियर फ्रेंड मॉडिफाई उसी कंडीशन में हम कर सकते हैं जब product के जो बॉक्स होता है उस पर भी MRP मॉडिफाई हो तो। ठीक है, अगर product के बॉक्स पर MRP मॉडिफाई नहीं है तो यहाँ पर भी हमें मॉडिफाई नहीं करना है। फिर हम इंटर प्रेस करेंगे। उसके बाद आपसे पूछेगा लिस्ट ऑफ ऑर्डर, तो यहाँ पर नॉट एप्लीकेबल है। उसके बाद आपसे पूछेगा क्वांटिटी, कितनी क्वांटिटी आपने सेल करी, तो आप जो है क्वांटिटी सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पर आपको क्या करना है, रेट आपको डालना है जिस प्राइस में आप कस्टमर को product सेल कर रहे हैं। तो यहाँ पर जो है हम सेलिंग प्राइस डाल रहे हैं। तो यहाँ पर मैंने जो है सेल्स प्राइस इंक्लूड कर दी। उसके बाद इंटर प्रेस करना है आपको और यहाँ पर ऑर्डर नंबर अगेन पूछ रहा है तो यहाँ पर एंड ऑफ लिस्ट कर देंगे। तो आप देखेंगे यहाँ पर product का नाम शो हो रहा है और यहाँ पर जो हमने सेल्स प्राइस है वो मेंशन करी है और यहाँ पर नीचे आप देखेंगे यहाँ पर जो है MRP भी शो हो रही है। ठीक है, उसके बाद अगर कोई अदर product भी आप अगर आपने सेल किया है तो वो आप यहाँ पे सिलेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद आपको क्या करना है, टैक्स के लेजर सेलेक्ट कर लेना है, जैसे CGST आप सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद जो है SGST आप सिलेक्ट कर लेंगे। तो ये दोनों लेजर भी आपको सिलेक्ट कर लेना है ताकि GST प्रॉपर कैलकुलेट होकर आपके सामने आ जाए। उसके बाद आपको क्या करना है डिफरेंट जब आपसे पूछेगा provide GST e way bill detail, तो अगर आप ई वे बिल डिटेल बनाना चाहते हैं तो येस करेंगे और अगर आप अभी नहीं बना रहे तो नो करेंगे। तो अभी हम यहाँ पर नो ही रख रहे हैं। उसके बाद इंटर देते हुए हम क्या करेंगे, इस वाउचर को एक्सेप्ट कर देंगे।
उसके बाद आपसे पूछ रहा है do you want to send voucher detail to e way bill generate, तो यहाँ पर हम नो रख रहे हैं। उसके बाद आपको क्या करना है डियर फ्रेंड, अपने कीबोर्ड से एक बार जो है पेज अप करना है, ठीक है, जिससे आपको जो है फिर से वो वाउचर एंट्री आपको दिखाई देने लगेगी। अब आपको क्या करना है डियर फ्रेंड, कंट्रोल के साथ पी प्रेस करना है, जो कि प्रिंट की शॉर्टकट की होती है। और उसके बाद आपको क्या करना है, जो सबसे फर्स्ट ऑप्शन आ रहा है कॉन्फ़िगरेशन, जिसकी शॉर्टकट की सी होती है, तो आपको सी प्रेस करना है। उसके बाद आपको क्या करना है डियर फ्रेंड, यहाँ पर जो स्टेटिक डिटेल ऑप्शन आपको दिखाई दे रहा है, जिसमें शो MRP ऑप्शन दिखाई दे रहा है, इसको आपको येस करना है। इसके लिए आपको क्या करेंगे, इंटर प्रेस कर देंगे केवल, और उसके बाद आप क्या करेंगे, इस कैप का यूज़ करते हुए फिर से बाहर आ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद आप प्रीव्यू चेक करने के लिए आई प्रेस करेंगे और फुल स्क्रीन करने के लिए आप अल्टर के साथ जेड का यूज़ करेंगे। तो आप देखेंगे डियर फ्रेंड, इस इनवॉइस के अंदर जो है आपको जो MRP का भी एक कॉलम दिखाई दे रहा है, ठीक है, जिससे क्या होगा, कस्टमर को बिल्कुल क्लियर हो जाएगा कि product की जो MRP कितनी है और कितने में हमने उसे सेल्स किया है। तो देख सकते हैं डियर फ्रेंड, यहाँ पर प्रॉपर पूरी डिटेल शो हो रही है, जिसमें product का नाम भी दिखाई दे रहा है, उसके टैक्स की सारी डिटेल भी दिखाई दे रही है, वो MRP product की क्या है वो भी प्रॉपर शो हो रहा है, और सेलिंग हमने कितने में किया वो भी प्रॉपर दिखाई दे रहा है, ठीक है। तो इस तरह से डियर फ्रेंड Tally Prime के अंदर हम किसी भी stock items के लिए MRP set कर सकते हैं, और जब भी हम इनवॉइस प्रिंट करते हैं तो प्रॉपर उसमें भी MRP को हम मेंशन कर सकते हैं, शो कर सकते हैं। तो आज की वीडियो में डियर फ्रेंड हमने सीखा कि किस तरह से Tally Prime के अंदर stock items में हम MRP को सेट कर सकते हैं। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। तो डियर फ्रेंड वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक और अपने फ्रेंड्स सर्कल में वीडियो को जरूर शेयर करें, ताकि आपके थ्रू वो भी सही तरीके से इस ऑप्शन का यूज़ करना सीख सकें। Thank you for watching Computer Learning channel on YouTube.